भाई लोग, मैं आज बड़ा खुश हूँ। क्यों खुश हूँ? क्योंकि आज एक ऐसा एपिसोड लेकर आया हूँ जो कि बहुत डिमांडेड तो था, लेकिन मुझे ये तसल्ली है अंदर ही अंदर कि आज का एपिसोड देखने के बाद ये जो बहुत बड़ा एक कंफ्यूजन है कि अंडर 1000 में आपके लिए बेस्ट पॉसिबल gaming mouse कौन सा हो सकता है, वो सॉल्व होने वाला है। और ऐसा सॉल्व होने वाला है कि इसके बाद आपको किसी भी दूसरे वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि ये एपिसोड हम शुरू करें, नीचे जो भरोसे वाला बटन है, नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन है, उसे दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो, क्योंकि ये हमारे इस तरह के, के एपिसोड जो कि अनबाइस्ड होते हैं, जो कि रियलिस्टिक होते हैं, जो कि बेबाक होते हैं, इस तरह के वीडियो को बनाने के लिए हमें प्रोडक्ट Amazon से खुद मंगाना पड़ता है, उस पर अपनी टेस्टिंग करनी पड़ती है और तब जो है इस तरह का वीडियो बन पाता है। That's being said, चलिए आज बात करते हैं अंडर 1000 वाले Top Gaming Mouse की बात, TECH BOX HINDI के साथ। अच्छा भाई लोग, इससे पहले कि ये मजेदार एपिसोड आगे हम और प्रोसीड करें, आप सब जानते हो यहाँ पर हमने जो वॉर, जो संग्राम, जो युद्ध हमने शुरू किया था आपने और मैंने मिलकर, वो चालू हो चुका है अगेन। अब ये तीसरा बार है और हमने इसी सिलसिले में जितने टॉप कंटेस्टेंट हैं उनका पिक्चर वोटिंग पे लगा दिया है। जल्दी जाओ, इंस्टा पे जाओ, यूट्यूब पे जाओ, दोनों जगह हो तो दोनों जगह वोटिंग करो। जिसे सबसे ज्यादा वोट मिल जाएगा इस बार उसे मिल जाएगा अगेन फ्री डोमिनोज का वाउचर। अच्छा, आते हैं अब मुद्दे पर दोस्तों। हमने यहाँ पे बेहतर समझ के लिए ये पूरा जो सिलसिला, ये पूरा एपिसोड है वो बेसिकली एक बहुत बड़े हार्डकोर एक हार्डवेयर के ऊपर जो है क्लासिफिकेशन किया है। वो क्या है? सेंसर है। और ये सेंसर हजार रुपए के अंदर आपको वैरायटी कितनी देखने को मिलती है? बेसिकली तीन देखने को मिलती है। एक है इंस्टेंट का A63EP, एक आता है इंस्टेंट का ही 825, एक आता है Pixart का PMW 3327। ये तीन सेंसर के बेस पर आपका जितना भी बजट होगा उस हिसाब से हमने mouse को क्लासिफाई कर दिया है और आपको इस दरमियान पता चलते जाएगा कि आपके बजट के हिसाब से सबसे बढ़िया mouse कौन सा होने वाला है। सबसे बेसिक से शुरू करेंगे, सबसे सस्ते जो मार्केट में एक gaming mouse जिसे कहा जा सकता है वहां से शुरू करेंगे। कौन से सेंसर की बात कर रहे हैं यहाँ पे? इंस्टेंट के A63EP की बात कर रहे हैं। यहाँ पे बेसिकली दो mouse ऑप्शंस आपको इस सेंसर के साथ देखने को मिलता है। पहला जो ऑप्शन देखने को मिलता है वो है EvoFox का Shade और दूसरा जो ऑप्शन देखने को मिलता है वो है Archer Tech Lab की तरफ से आने वाला Recurve 100। अब दोनों ही जो है mouse वायर्ड है, दोनों में सेंसर एक ही जैसा है, लेकिन प्राइसिंग में बहुत डिफरेंस है। इससे पहले कि हम प्राइसिंग डिस्कस करें, आपको ये पता होना चाहिए कि ये दोनों mouse अपने साथ लाते क्या क्या है। सबसे पहले बात करेंगे Shade की। यहाँ आपको बॉडी टू वेट रेशियो जो है 96 ग्राम ओनली देखने को मिलता है। साथ ही कंस्ट्रक्शन भी यहाँ पे बहुत अच्छा देखने को मिलता है। और साथ ही इसका अगर पाम साइज की बात कर ले तो small to medium palm size के साथ हल्के बड़े पाम साइज को भी अच्छे से एकोमोडेट करता है, क्योंकि जनरली मीडियम साइज के mouse जो होते हैं उससे बड़े साइज का है ये mouse. और साथ ही यहाँ पे आपको ब्रेडेड केबल देखने को मिल जाता है 1.5 मीटर का। और जो सेंसर लगा है आपको पता है यहाँ पे इंस्टेंट का A63EP लगा होने के साथ ही यहाँ पे जो स्विच लगे हैं वो भी अच्छे ब्रांड की तरफ से लगे हुए हैं, हुआनो के स्विच आपको लगे हुए दिख रहे हैं। अच्छा, अब ये जो EvoFox Shade है, क्योंकि इसमें A63EP भी लगा हुआ है तो यहाँ पे जो आपको आईपीएस देखने को मिल रहा है वो थर्टी पर सेकंड का देखने को मिल रहा है। और साथ ही जो यहाँ पे एक्सीलरेशन है वो एट जी का देखने को मिल रहा है। और साथ ही यहाँ पे जो आपको डीपीआई देखने को मिल रहा है वो भी 1280 से लेकर 3600 का देखने को मिल रहा है, जो कि अगेन एक बहुत डिसेंट रेंज है जिसके अंदर आप बढ़िया गेमिंग शेमिंग कर लोगे। और साथ ही अगर इस mouse के ट्रैकिंग स्पीड की बात कर ले तो यहाँ पे 786 कांस्टेंट पे जो आपको लोएस्ट एक्स काउंट देखने को मिल रहा है वो 150 का देखने को मिल रहा है, जो हाईएस्ट आपको देखने को मिल रहा है वो 500 का देखने को मिल रहा है। तो अगेन इस सब रीजन के कारण यहाँ पे ये mouse जो है बिल्कुल रिकमेंडेड है। जो केबल के साथ कनेक्शन है वो भी आपको इस प्राइस के अंदर ओके ओके देखने को मिल रहा है। 125 हर्ट्ज की पोलिंग रेट जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर ये जो कंप्लीट पैकेज है, यहाँ पे इसके स्विच की बात कर ले, यहाँ पे इसके सेंसर की बात कर ले, ओवरऑल ये सारी चीजें जो है आपको बेटर लगने वाली है। किससे? इसी का कंपटीटर और इसी के जैसे हार्डवेयर के साथ आने वाले Archer Tech Lab Recurve 100 से। ऐसा क्यों कह रहा हूं? सबसे पहले 100 पे नजर डालते हैं, क्या बॉडी टू वेट रेशियो आपको वहां पे देखने को मिल रहा है। वहां पे आपको देखने को मिल रहा है थोड़ा सा लाइटर mouse, क्योंकि यहाँ पे आपको 64 ग्राम्स का वेट जो है देखने को मिल रहा है। साथ ही यहाँ पे जो ओवरऑल बॉडी है वो अच्छा देखने को मिल रहा है। और साथ ही यहाँ पे जो एर्गोनॉमिक्स है वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज होता है। वो कहाँ कॉम्प्रोमाइज होता है? ये छोटा mouse है, आपका पाम साइज अगर बहुत बड़ा है या आपका जो पाम साइज है वो मीडियम साइज का भी है तो थोड़ा सा यहाँ पे होल्ड में दिक्कत होने वाला है। हालांकि mouse अपने आप में काफी अच्छे बिल्ड के साथ आता है, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है EvoFox से। और साथ ही अगर बात कर ली इन दोनों ही mouse के नंबर ऑफ बटन की, तो दोनों ही mouse में आपको छह बटन देखने को मिल जाता है। लेकिन डिफरेंस क्या है, जहां EvoFox Shade में आपको हुआनो के स्विच देखने को मिल रहे थे, Archer Tech Lab में आपको हुयू के स्विच देखने को मिल रहा है, जो कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा इंफीरियर है EvoFox के शेड से। साथ ही यहाँ पे सेंसर जैसे कि मैंने बताया इंस्टेंट का A63EP तो देखने को मिल ही रहा है, इसीलिए जो आईपीएस है वो 40, एक्सेलरेशन 15G और जो डीपीआई है वो भी एक ही बराबर, यानी कि 1200 से लेकर 3600 का जो रेंज है वही आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और ट्रैकिंग स्पीड जो कांस्टेंट है हमारा सीपीआई 786 पे, जो लोएस्ट है वो 140, जो हाईएस्ट है वो 500 का देखने को मिल रहा है और पोलिंग रेट भी सेम देखने को मिल रहा है। तो mouse आखिर ले कौन सा? प्राइसिंग की बात कर ले, सबसे पहले Archer Tech Lab की बात करते हैं। ये mouse जो है अभी आपको सौ रुपए का देखने को मिल रहा है। सेवन हंड्रेड रुपीज के हिसाब से बिल्कुल रिकमेंडेड नहीं है। सेल के समय ये अगर कम प्राइस जाता है तब बिल्कुल ले सकते हो, अभी ये बिल्कुल लेने लायक नहीं है। लेने लायक है EvoFox का शेड। क्यों लेने लायक है? क्योंकि ये mouse सेम स्पेसिफिकेशन के साथ आपको कितने में मिलता है? जस्ट साढ़े तीन सौ रुपए में। और इस mouse पे जो है फर्दर आप डिस्काउंट ले सकते हो, अगर इनका Official Website से ले रहे हो तो और फर्दर आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। प्लेन एकदम सिंपल mouse मत लो, उससे बेटर है EvoFox का जो शेड है उसे उठा लो। उसी प्राइस में आ रहा है जो जनरल ऑफिस वर्क के लिए mouse आते हैं उसी प्राइस के अंदर तो आता ही है, लेकिन काफी अच्छे बढ़िया फीचर वाले 600-700 के जो mouse आते हैं उनको भी टक्कर देने वाले फीचर्स के साथ आते हैं। तो EvoFox Shade is the go for you. Option number one के बारे में अब आप समझ गए कि हमारे पास पहला ऑप्शन था। अगर आपका बजट जो है 200-300 के आसपास रहता है तो आपको इंस्टेंट का ए सिक्सटी थ्री ई देखना चाहिए। लेकिन अगर आप थोड़ा सा एक्सटेंड कर सकते हो, कितना एक्सटेंड करना है, पांच सौ रुपए के आसपास अगर कर सकते हो तो ऑप्शन आपके पास एक मॉडल ऊपर का मिल जाता है। इंस्टेंट का 825 सेंसर देखने को मिलता है। इसके अंदर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। पहला है Cosmic Byte की तरफ से आने वाला स्पेक्ट्रम, दूसरा है दोस्तों Ant esports की तरफ से आने वाला जी एम छह सौ दस और तीसरा है अगेन ईवोफॉक्स की तरफ से आने वाला ब्लेज। अब ये जो तीनों mouse है इसके बारे में पहले जान लेते हैं, फिर हम इसके प्राइसिंग की बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे किससे, कॉस्मिक बाइट से शुरू करते हैं। कॉस्मिक बाइट में आपको क्या बॉडी टू वेट रेशियो देखने को मिलता है? यहाँ पे आपको 75 ग्राम का वेट देखने को मिल रहा है। क्यों देखने को मिल रहा है? क्योंकि यहाँ पे आपको हनीकॉम्ब मेश डिजाइन देखने को मिलता है। क्या चीजें और देखने को मिलती है? अच्छी बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है, अच्छा ब्रेडेड केबल देखने को मिलता है, छह बटन देखने को मिलता है, हुआनो के स्विच के साथ आता है और सेंसर जैसे कि मैंने बताया इंस्टेंट का 825 देखने को मिल रहा है। यही रीजन है कि आईपीएस जो है यहाँ पे 60, एक्सेलरेशन 20G का और डीपीआई जो है 800 से 12800 का जो रेंज है वो देखने को मिलता है। एफपीएस में एंट्री करना है और अगर बढ़िया mouse ढूंढ रहे हो तो ये mouse हो सकता है। इस सेंसर वाला कोई भी mouse आप उठा सकते हो। तो अगर यहाँ पे बात कर ले इसके ट्रैकिंग स्पीड की, 786 कांस्टेंट पे, लोएस्ट जो हमें एक्स काउंट मिल रहा है वो 0 टू 14 का मिल रहा है, हाईएस्ट जो मिल रहा है 0 टू 220 का मिल रहा है। पोलिंग रेट 1000 हर्ट्ज की मिल जाती है, तेरह लाइटिंग मोड आ जाता है, सॉफ्टवेयर सपोर्ट के साथ आता है और कई सारी चीजें सॉफ्टवेयर में किया जा सकता है। थोड़ा सा सेटअप के ऊपर शो ऑफ चाहिए तो ये mouse जो है बजट के अंदर एक अच्छा mouse हो सकता है। अगला ऑप्शन क्या है? इससे भी खूबसूरत दिखने वाला एंटी स्पोर्ट्स का जीएम 610 है। क्या बॉडी टू वेट रेशियो देखने को मिलता है? थोड़ा सा हेवियर साइड में है, 86 ग्राम के साथ आता है और सबसे अच्छी बात इसकी खूबसूरती बढ़ती है इसकी ट्रांसपेरेंसी के कारण। एक ट्रांसपेरेंट शेल के साथ व्हाइट का कॉम्बिनेशन बहुत ही खूबसूरत लगता है। बाकी चीजें क्या है, क्या बटन है? आठ बटन है। हुयू के स्विच आपको यहाँ पे देखने को मिलता है जो कि हुआनो से थोड़ा सा कम है। अगर हुआनो 20 है तो ये 19 होगा। और अगर सेंसर की बात करें वही सेंसर लगा हुआ है 825। हालांकि यहाँ पे आईपीएस जो है थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। आईपीएस जैसे कि हमने स्पेक्ट्रम में 60 देखा था, यहाँ पे आपको 30 दिखने वाला है। एक्सीलरेशन सेम रहने वाला है जो कि 20G का है। एफपीएस जो है यहाँ पे 7000 का, डीपीआई जो है तकरीबन सेम रहने वाला है, 1000 से 12800 का जो डीपीआई रेंज है वो दिखने वाला है। अब डिफरेंस कहाँ देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको mouse चूज करना है। कॉस्मिक बाइट का जो स्पेक्ट्रम है उसमें आपने देखा ट्रैकिंग स्पीड जो है 0 टू 14 एक यूनिफॉर्मिटी थी और साथ ही जो हाईएस्ट आपने देखा 0 टू 220 की थी। इसका मतलब क्या है, mouse ज्यादा फ्लक्चुएट नहीं कर रहा है, इसका जो ओवरऑल ट्रैकिंग स्पीड है और उसका जो रिस्पॉन्स है वो ज्यादा फ्लक्चुएट नहीं कर रहा है। वही अगर बात करें एंटी स्पोर्ट्स जीएम 610 की, तो यहाँ पे जो फ्लक्चुएशन रेट है वो बहुत ज्यादा आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो आपका लोएस्ट रिकॉर्डेड एक्स काउंट है वो 60 तो मिल रहा है, लेकिन साथ ही जो हाईएस्ट है वो 1550 तक चले जा रहा है, जो कि बताता है ये mouse थोड़ा सा इंफीरियर जरूर है स्पेक्ट्रम की तुलना में। हालांकि अंदर सेंसर जो है वो एक बराबर है, तब भी आपको जो यहाँ पे रिस्पॉन्स मिलेगा ट्रैकिंग स्पीड के ऊपर वो थोड़ा सा फ्लक्चुएटेड मिलेगा, जो कि गेमिंग के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। यहाँ पे लुक अच्छा जरूर मिल रहा है, लेकिन परफॉर्मेंस में थोड़ी सी वल्नरेबिलिटी यहाँ पे मिलती है। बढ़िया सॉफ्टवेयर सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, तो सारी चीजें जो है इनके सॉफ्टवेयर से पॉसिबल है। ऑप्शन नंबर थ्री की तरफ देखते हैं, ईवोफॉक्स ब्लेज की तरफ देखते हैं। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलता है, weight to body ratio 86 gram का देखने को मिल रहा है। एर्गोनॉमिक डिजाइन वाइज सबसे बढ़िया जो mouse है वो यही mouse है और बड़े पाम साइज को एकोमोडेट करने लायक अगर कोई mouse है तो ये mouse है। और साथ ही यहाँ पे आठ बटन देखने को मिलता है और अच्छी बात यह है कि इनका जो स्विच सिस्टम है वो हुआनो का दिया गया है और साथ ही यहाँ पे वही सेंसर 825 का, इसीलिए आईपीएस जो है 60 का, एक्सीलरेशन 20 का और साथ ही एफपीएस थाउजेंड का मिलता है। ओवरऑल डीपीआई की रेंज कर ले तो बहुत बढ़िया रेंज मिलता है। यहाँ पे आपको 200 से लेके 12800 का जो वास्ट रेंज है वो इस mouse के अंदर आपको देखने को मिलेगा। पैकिंग स्पीड जो है 30 लोएस्ट पे जाता है, हाईएस्ट 800 पे जाता है। ये बताता है कि mouse जो है कितना कांस्टेंट है। थ्रू आउट mouse का सेंसर जो है एक बराबर विदाउट एनी लैग जो है यहाँ पे काम कर रहा है। और साथ ही पोलिंग रेट की बात करने की जरूरत नहीं है क्योंकि 825 लगा है तो 1000 हर्ट्ज की पोलिंग रेट आपको मिलती है। सॉफ्टवेयर सपोर्ट के साथ आता है, सारी वो चीजें हो जाती है जो इससे पहले के दोनों mouse में आपने देखा। अब आपको मैं बताता हूं कि इन तीनों mouse का प्राइसिंग क्या आपको देखने को मिलेगा, आप खुद जज कर लोगे, मेरे को बोलने की जरूरत नहीं है। देखो सबसे पहले बात करेंगे किसकी, Ant esports के GM610 से शुरू करते हैं। यहाँ पे जो आपको प्राइसिंग देखने को मिल रही है वो भी इस इनकंसिस्टेंट सेंसर के साथ, वो आपको 1328 के साथ देखने को मिल रहा है। एक अच्छी बात इस mouse की रह गई बताना, यहाँ पे आपको पैराकॉर्ड केबल देखने को मिल जाता है, लेकिन ये कोई रीजन नहीं हुआ इतना ज्यादा प्राइस देने के लिए। बाकी दो ऑप्शंस क्या बचते हैं, कॉसी बाइट का स्पेक्ट्रम बचता है, सेवन एट्टी नाइन रुपीज में आ रहा है इस वक्त। थोड़े बहुत डिस्काउंट जो है इनके Official Website में आपको देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल ये mouse एक जो है लिया जा सकता है और कॉसी बाइट एक ब्रांड है जिस पर आप भरोसा कर सकते हो। लेकिन असली किंग वो अगेन इस कैटेगरी में भी ईवो फॉक्स ही है, क्योंकि ईवो फॉक्स ब्लेज जो है वो सिक्स हंड्रेड एंड फोर्टी नाइन रुपीज में मिल रहा है। और अगेन यहाँ पर आपको जो है टेन परसेंट का डिस्काउंट जो है इनके वेबसाइट में देखने को मिलेगा। कॉसी बाइट में फाइव परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिलता है, यहाँ पे टेन परसेंट का। थोड़ा बहुत डिफरेंस आने के बावजूद अगर कोई वाकई रियली किंग है, चाहे वो बिल्ड क्वालिटी हो, चाहे ओवरऑल स्विच सिस्टम के बारे में हो, सारी चीजों में और इवन लुक में भी जो ईवो फॉक्स ब्लेज है वो कहीं ना कहीं कॉस्मिक बाइट को इस बार मात जरूर देता है। फाइनली दोस्तों अब बारी है हजार रुपए के अंदर किंग mouse या किंग सेंसर के बारे में बात करने की। किंग सेंसर कौन सा है? पिक्सार्ट का पीएमडब्ल्यू 3327। छह महीने पहले भी हम लोग सोच ही नहीं सकते थे कि 3327 जो है अंडर 1000 में आ सकता है, क्योंकि ये जो सेंसर है जनरली 2000 के आसपास के जितने mouse है, आज भी अगर आप देखते हो अच्छे बड़े ब्रांड में देखते हो तो ये जो सेंसर है आपको दो हज़ार, पच्चीस सौ, तीन हज़ार के mouse में देखने को मिलता है। कॉस्मिक बाइट ने पहली बार इस सेंसर को अंडर 1000 में प्रोवाइड करके दिखाया है। mouse के साथ शुरुआत में बहुत सारे कंट्रोवर्सीज रही हैं, लेकिन उन्होंने इसको पॉजिटिवली लिया और इस प्रॉब्लम को सॉर्ट करके दोबारा रीलॉन्च किया है। और यहाँ पर ये mouse जो है आप सबको पता है, जो mouse के बारे में थोड़ा बहुत भी नॉलेज रखता है उन्हें पता है ये mouse कितना बड़ा हिट है। क्या mouse है? फास्टस्टॉर्म की बात कर रहे हैं, क्या वेट टू बॉडी रेशियो देखने को मिल रहा है 67 ग्राम्स ओनली। और साथ ही क्या हनीकॉम्ब मेश डिजाइन देखने को मिल रहा है, रिप्लेसेबल शेल देखने को मिल रहा है। जिस प्राइस के अंदर आता है ये सारी चीजें हम ख्वाबों में भी नहीं सोच सकते थे। यहाँ पे आपको एक ओपेक एक आपको हनीकॉम्ब मेश डिजाइन वाला बैक पैनल देखने को मिल रहा है जो कि इंटरचेंजेबल है। और साथ ही यहाँ पे आपको पहले टीपीयू फीट मिलते थे, अब यहाँ पे जो नया कंट्रोवर्सी के बाद जो ट्रबल शूट हुआ है उसके बाद भाई लोगों की चांदी हो गई है, क्योंकि यहाँ पे आपको पॉलीटेट्राफ्लोरोइथिलीन यानी कि पीटीएफई के फीट जो है मिलने लगे हैं। और साथ ही सबसे अच्छी बात यहाँ पे जो आपको स्विच सिस्टम मिल रहा है, हुआनो के स्विच सिस्टम तो मिल ही रहा है, सेवन बटन के साथ मिल रहा है, बढ़िया सेंसर के साथ मिल रहा है, पिक्सार्ट का पीएमडब्ल्यू 3327 के साथ मिल रहा है। आईपीएस, एक्सीलरेशन, डीपीआई हर चीज एक नंबर की मिल रही है। आईपीएस कितना मिल रहा है? 220 का मिल रहा है। एक्सीलरेशन 30 जी का, डीपीआई जो है 800 से 12400 का। ट्रैकिंग स्पीड कितना मिल रहा है भाई साहब? हाईएस्ट पे 160, लोएस्ट पे 0 टू 10। कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस इसके सेंसर का आपको देखने को मिलता है। पोलिंग रेट 1000 हर्ट्ज की देखने को मिलती है। 11 RGB lighting mode, colour vividity, saturation जो है काफी अच्छा है। लगेगा ही नहीं कि ये अंडर 1000 वाला कोई mouse जो है आपके डेस्क में रखा हुआ है। बहुत प्रीमियम लगता है और बहुत लाइट वेट के साथ इस पर चार चांद लगा देता है इसका पैराकॉर्ड केबल। अब पैराकॉर्ड केबल, बेहतरीन स्विच सिस्टम, बढ़िया बिल्ड क्वालिटी, लाइटर वेट क्या बनाता है, एक प्रीमियम mouse बनाता है जिस पर आप प्रो लेवल की गेमिंग कर सकते हो। साथ ही क्या यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर सपोर्ट देखने को मिल रहा है। क्या क्या कर लोगे, हर वो चीज कर सकते हो जो कि इससे पहले वाले mouse में मैंने बताया है। ओवरऑल mouse अपने आप में कंप्लीट है और डेफिनेटली कॉस्मी बाइट को बीट करना इस बजट के अंदर, ईवोफॉक्स ने दो कैटेगरी में तो बीट किया, लेकिन इस कैटेगरी में बीट करना Cosmic Byte को बहुत मुश्किल है। और साथ ही क्या, मेरे बहुत सारे भाई लोग जो है Cosmic Byte Firestorm के साथ एक दूसरे mouse को बहुत ज्यादा कंफ्यूज करते हैं। लगातार पूछ रहे हैं मुझे कमेंट में कि डेथ एडर एसेंशियल जो है उसे लिया जाए या Cosmic Byte के फायरस्टॉर्म को। ये मुद्दा जो है बहुत थॉरो टेस्टिंग के बाद ही सॉल्व हो पाएगा और उसके लिए हम एक वीडियो ऑलरेडी तैयार कर रहे हैं। जल्दी वीडियो आ जाएगा, आपको अपडेट मिल जाएगा अगर आपने भरोसे वाला बटन दबा रखा है। आशा करता हूं कि आज का एपिसोड आपके काम आया होगा। एक बार आपने समझ लिया, एक बार आपने डिसीजन बना लिया कि कौन सा mouse आपके लिए है, किस बजट रेंज में कौन सा mouse बेहतर रहेगा, तो परचेज करने के लिए सारे लिंक, चाहे वो Official Website का हो चाहे वो Amazon का हो, सारे लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगा। जहां से मर्जी खरीदो। और खरीदने के बाद दोस्तों मुझे मेरे Instagram handle at the rate TECH BOX HINDI official पे आपके नए वाले mouse का, आपके नए वाले कीबोर्ड का सेटअप का पिक जो है जल्दी से भेजो कि वहां पे इंतजार कर रहा है एक फ्री डोमिनोज का वाउचर।